Bihar board inter matric का scrutiny वालों का इंतजार जो है वो समाप्त हो गया है। Bihar Board इंटर और मैट्रिक का स्क्रूटिनी परिणाम जो है इस दिन जारी कर देगी। आपको बता दें कि इससे पहले Bihar Board ने कंपार्टमेंट परीक्षा का कैलेंडर जारी किया था, जो कि आपका कंपार्टमेंट में 20 तारीख से प्रैक्टिकल और 26 तारीख से कंपार्टमेंट का एग्जाम जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति लेने जा रही है। इसीलिए आपका स्क्रूटिनी के परिणाम में देरी की गई थी। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक और इंटर का कैलेंडर जारी किया और यहाँ पे कंपार्टमेंट परीक्षा का भी कैलेंडर जो है वो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जारी कर दिया, जिस वजह से आपके परिणाम में देरी की गई। आपको बता दें कि इंटर और मैट्रिक के परिणाम जो स्क्रूटिनी के हैं वो कब जारी किए जाएंगे, तो इसके लिए यहाँ पे जानकारी दे दी गई है। जैसा कि आपको बता दें कि 20 तारीख से आपका आ, प्रैक्टिकल का एग्जाम चलेगा कंपार्टमेंट वालों का इंटर का, ठीक है। और इसी बीच जो है वो आपका इंटर के स्क्रूटिनी का परिणाम जो है वो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो है वो जारी करेगी। आपको बता दें कि जो स्क्रूटिनी के परिणाम है वो सभी का एक साथ जारी नहीं किया जाता है, वन बाय वन जारी किया जाता है। इसलिए आपको बार बार जो है अपने रिजल्ट जो है वो चेक करने होंगे और आपको देखना होगा कि क्या आपके मार्क्स बढ़े हैं अथवा नहीं बढ़े हैं, क्योंकि अगर आपके स्क्रूटिनी में मार्क्स बढ़ते हैं तो रिजल्ट में आपको लिखा रहता है result after scrutiny. Result after scrutiny अगर लिखा हुआ आपका है, ठीक है, चाहे जो भी रिजल्ट है आपका, मार्क्स बढ़ा है अथवा नहीं बढ़ा है, तो वही आपका रिजल्ट जो है स्क्रूटिनी के बाद का रिजल्ट है। अगर आपका पहले जैसा रिजल्ट दिख रहा है, रिजल्ट आफ्टर स्क्रूटिनी नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब आपका अभी स्क्रूटिनी का रिजल्ट नहीं जारी किया जा रहा है, ठीक है, यानी कि नहीं जारी किया गया है। तो ऐसे में आपको बता दें कि आपका स्क्रूटिनी का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, तो यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए, पहले कैसे चेक करना है ये यहाँ पे देख लीजिए। इसके इसके लिए मैं सीधे आपको गूगल में लेकर आ गया twelfth scrutiny result date Bihar help पे, जहां पे आप जो है यहाँ पे रिजल्ट जो है वो यहाँ पे चेक कर पाएंगे। कब चेक कर पाएंगे इसके बारे में भी आपको यहाँ पे मैं जानकारी देने जा रहा हूँ। सबसे पहले देखिए, स्क्रूटिनी रिजल्ट के लिए लिंक यहाँ पे एक्टिव कर दिया गया है। उसी लिंक पे जाकर छात्र जो है वो अपना रिजल्ट जो है वो यहाँ पे चेक कर पाएंगे। डायरेक्ट लिंक दिया गया है, यहाँ पे देखेंगे स्क्रूटिनी का, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपका डायरेक्ट लिंक जो है वो यहाँ पे दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके भी आप अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। स्क्रूटिनी के रिजल्ट की बात कर ली जाए तो इंटर का स्क्रूटिनी का रिजल्ट जो है वो एक से दो दिन में जारी कर दिया जाएगा, और वहीं मैट्रिक की बात कर ली जाए तो मैट्रिक का परिणाम जो है वो थोड़ी देरी से जारी की जाएगी, लेकिन 25 अप्रैल तक मैट्रिक का स्क्रूटिनी का रिजल्ट भी जारी कर देगी। तो बने रहे इस चैनल के साथ, जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको इस चैनल पे मिलेगी। और जो कंपार्टमेंट परीक्षा में देने जा रहे हैं, कंपार्टमेंट परीक्षा के सारे क्वेश्चन वही आएंगे जो इस चैनल के थ्रू दिए जा रहे हैं, हंड्रेड परसेंट वही आने हैं। तो अगर आप एक साल बर्बाद नहीं होना चाहते हैं तो कंपार्टमेंट परीक्षा का क्वेश्चन लें और एग्जाम में जाके तहलका मचाएं। क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के साथ हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ दी जा रही है, यही आपको लेकर जाना है, यही पढ़कर जाना है, इसी से क्वेश्चन आपके आएंगे।
किसी भी सब्जेक्ट का लेते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो या आर्ट्स का या कॉमर्स का, तो आपको एक सब्जेक्ट का थ्री हंड्रेड रुपीज़ लगता है। लेकिन अगर दो विषय का लेते हैं तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मुहैया करा दिया जाएगा। लेने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, लिए गए ये जो नंबर आपके स्क्रीन पे शो हो रहा है इस पर आपको पेमेंट करना है, फ़ोन नहीं करना है। पेमेंट के लिए फ़ोनपे या गूगल पे या कोई भी यूपीआई आईडी से आप पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। पेमेंट करने के बाद इसी व्हाट्सएप नंबर पे आपको स्क्रीनशॉट भेजना है, पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजना है, व्हाट्सएप नंबर भी यही है।